हेलो फ्रेंड्स, आप सबका Govind Lectures में हार्दिक स्वागत है। तो कक्षा 10 विज्ञान विषय की इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स की सीरीज में आज हम अध्याय नंबर 15 हमारा पर्यावरण के जितने भी महत्वपूर्ण MCQ बन रहे हैं उनकी चर्चा करेंगे। बाकी चैप्टर की जितनी भी क्लासेज हैं वो सब क्लासेज आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं अध्याय 15 हमारा पर्यावरण के जितने भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव्स हैं उनकी। तो देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, निम्न में से कौन पर्यावरण मित्र व्यवहार कहलाते हैं? यानी इन चार कथनों में से ऐसा ऐसा कौन सा कथन है जो आपको एक पर्यावरण मित्र के रूप में प्रदर्शित करता है? पहला, बाजार जाते समय सामान के लिए कपड़े का थैला ले जाना, कार्य समाप्त हो जाने पर लाइट या पंखे का स्विच बंद करना, मां द्वारा स्कूटर से विद्यालय छोड़ने की बजाय तुम्हारे विद्यालय तक पैदल जाना। तो इनमें से ऐसा कौन सा कथन है जो आपको एक पर्यावरण मित्र कहलाता है? तो इसका सही जवाब होगा उपयुक्त सभी। यानी ये दिए गए सभी कथन अगर हम फॉलो करते हैं अपनी लाइफ में तो हम अपने आप को एक पर्यावरण मित्र कह सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 2 की ओर। किसी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा को ग्रहण करने वाले होते हैं, यानी कि किसी पारिस्थितिकी तंत्र में जो ऊर्जा को ग्रहण करते हैं वो कौन होते हैं? तो वो होते हैं उत्पादक। कौन होते हैं? वो होते हैं उत्पादक। ठीक है, वही क्या करते हैं, सबसे पहले ऊर्जा को ग्रहण करते हैं और उसके बाद उनको खाने वाले उपभोक्ता, उसके बाद उपभोक्ता प्रथम, उपभोक्ता द्वितीय, उपभोक्ता तृतीय और लास्ट में अपघटक होते हैं। अगला प्रश्न है आपका, मैदानी पारिस्थितिकी तंत्र में तृतीयक उपभोक्ता है, यानी कोई मैदानी पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें तीसरे स्तर पर जो उपभोक्ता है वो कौन होगा? तो मैदानी स्तर पर सबसे नीचे कौन होगा? घास होगा। घास के बाद कौन होगा? घास के बाद हिरण होगा। ठीक है, हिरण के बाद क्या होंगे? हिरण के बाद या तो अन्य कोई मांसाहारी जीव होंगे। एक श्रृंखला तो ये हो सकती है। दूसरी क्या हो सकती है? घास हो सकती है। इसमें क्या हो सकते हैं? इसमें छोटे कीड़े मकोड़े हो सकते हैं, है ना, कीड़े पतंग या कीड़े मकोड़े हो सकते हैं। इनको खाने वाला कौन हो सकता है? इनको खाने वाला मेंढक हो सकता है। और मेंढक को खाने वाला कौन हो सकता है? तो सांप हो सकता है। तो इसमें से सही ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी, कि जो एक मैदानी पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें जो सांप है वो तृतीय उपभोक्ता हो सकता है, क्योंकि जो घास है वो क्या होगा? वो उत्पादक होगा।
ये प्रथम उपभोक्ता होंगे, ये द्वितीय उपभोक्ता होंगे और सांप क्या होगा आपका? तृतीय उपभोक्ता होगा। आगे बढ़ते हैं। वन पारिस्थितिकी तंत्र में हिरण होते हैं। वन पारिस्थितिकी तंत्र में जो हिरण है, वो हिरण क्या होते हैं? आप सब जानते ही होंगे कि वनों के अंदर जो हिरण है, वो प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, क्योंकि जो घास है, पेड़ पौधे हैं, उनको खाने वाले जो प्रथम जीव होते हैं, वो हिरण ही होते हैं और वो कैसे होते हैं? वो शाकाहारी होते हैं और प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसी पारिस्थितिकी तंत्र के जैव घटक कौन से होते हैं? जैव घटक का मतलब जिनमें जीवन पाया जाता है, तो सभी जैसे तो जैविक घटक ही होते हैं, लेकिन ये बोल रहा है किसी पारिस्थितिकी तंत्र के जैव घटक कौन कौन से होते हैं? तो सिंपल सी बात है, जैव घटक का मतलब सारे सजीव आगे, जिसमें पौधे भी शामिल है, जानवर भी शामिल है, मनुष्य भी शामिल है और सूक्ष्म जीव भी शामिल है। ये सारे ही किसी भी पारिस्थितिक तंत्र के जैविक घटक कहलाते हैं। आगे बढ़ते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र में संपादित होने वाली मूल क्रियाएं कौन सी है? तो किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में मूल क्रिया क्या होती है? मूल क्रिया होती है जैव और अजैव वातावरण के बीच में क्या ऊर्जा का या जो आदान प्रदान है विभिन्न पदार्थों का, वो चीजें होती रहती है। तो ऊर्जा प्रवाह होता है, सही बात है। जैव और अजैव वातावरण के बीच में आदान प्रदान होता है, गैसों का वगैरह है ना, विभिन्न पदार्थों का, पोषक तत्वों का, वो भी सही बात है। अजैव पदार्थों का चक्रीय पथ द्वारा प्रवाह, ये भी होता है। अजैविक जो पदार्थ है वो चक्रीय अपघटन के द्वारा क्या होते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्या होते हैं, परिवर्तित होते रहते हैं, या उनमें भी प्रवाह चलता रहता है। इनमें से सभी, तो ये सारी क्रियाएं एक पारिस्थितिकी तंत्र में होती है, यानी ऊर्जा का प्रवाह भी होता है, जैविक और अजैव वातावरण के बीच में विभिन्न पदार्थों का आदान प्रदान भी होता है, और जो अजैविक पदार्थ है उनका क्या होता है, उनका भी एक भाग से दूसरे भाग में प्रवाह भी होता रहता है, यानी ये सभी घटनाएं होती रहती है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? इसमें से कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो देखो, फुलवारी यानी बगीचा सही है, पार्क, जल जीवशाला, तो ये तीनों ही क्या है, ये तीनों ही कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र के उदाहरण हो सकते हैं, ठीक है, जो मानव के द्वारा निर्मित किए जा सकते हैं। अगला, सूर्य के विकिरण ऊर्जा का ग्रहण किसी पारिस्थितिकी तंत्र में किसके द्वारा किया जाता है? सूर्य की जो विकिरित ऊर्जा है उसका ग्रहण किसके द्वारा किया जाता है? तो उसका जो ग्रहण है वो उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता। तो देखो जो ऊर्जा का ग्रहण है वो ऊर्जा का ग्रहण किसके द्वारा किया जाता है? उत्पादक के द्वारा किया जाता है। उत्पादक को फिर उपभोक्ता खाते हैं, तो उसमें से कुछ ऊर्जा उपभोक्ता में स्थानांतरित होती है, उपभोक्ता को फिर द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता और लास्ट में अपघटक। तो सबसे अधिक जो ऊर्जा का ग्रहण है वो किसके द्वारा किया जाता है? वो ऊर्जा का ग्रहण उत्पादक के द्वारा ही किया जाता है।
आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? यानी हमारे सामने कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन से जीव हैं जो एक आहार श्रृंखला का निर्माण कर सकते हैं। घास, गेहूं, आम, ये बिल्कुल गलत है। घास, बकरी और मानव, ये सही है। घास, बकरी और मानव, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा। ठीक है, फिर बकरी, गाय और हाथी, ये भी नहीं हो सकती। घास, मछली और बकरी, ये भी नहीं हो सकती। तो ऑप्शन नंबर बी है, ये मिलकर एक खाद्य श्रृंखला का निर्माण कर सकते हैं। अगला प्रश्न, निम्न विकल्पों में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना का जैव अवयव नहीं है? यानी जो अजैविक है, निर्जीव है, तो वो कौन है? मृदा आपका अजैविक घटक है, ये जैविक घटक नहीं है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा पिरामिड किसी भी परिस्थिति में ऊपर की ओर ही निर्दिष्ट होगा? यानी इनमें से ऐसा कौन सा पिरामिड है जो सदैव सीधा ही बनेगा? तो आप सब जानते होंगे कि जो ऊर्जा का पिरामिड है वो सदैव सीधा ही बनता है। आगे, कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। कृत्रिम पारिस्थितिकी का उदाहरण कौन सा है? देखो, समुद्र ये प्राकृतिक है, घास का मैदान ये भी प्राकृतिक है, मरुस्थल या कृषि भूमि, तो जो ये कृषि भूमि वाला है ये क्या हो सकता है? ये कृत्रिम हो सकता है। बाकी ये तीनों क्या है? ये तीनों ही मरु जो प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र के उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन मैदानी पारिस्थितिकी तंत्र को निरूपित करता है? यानी इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो मैदानों में पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण प्रस्तुत करता है? तो देखो, घास, हिरण या बाघ, बिल्कुल गलत, ठीक है। फिर घास, ग्रॉस हॉपर, मेंढक, सर्प और गिद्ध, तो ये ऑप्शन सही है, ठीक है। क्योंकि देखो हिरण और बाघ ये मैदानों में बहुत कम पाए जाएंगे, क्योंकि घास, हिरण, बाघ डायरेक्ट ऐसा हमें देखने को बहुत ही कम मिलेगा। फिर घास, जलीय कीट, मछली और सारस, ये भी बहुत कम देखने को मिलेगा, क्योंकि घास को जलीय कीट थोड़ी खाएंगे, है ना। फिर इनमें से सभी तो नहीं हो सकता, तो ऑप्शन नंबर जो बी है, घास, ग्रॉस हॉपर जो कि छोटे मोटे जीव होते हैं उनको मेंढक खाएगा, मेंढक को सांप खाएगा और सांप को गिद्ध खाएगा, तो ये श्रृंखला संभव है। आगे बढ़ते हैं, अगला, किसी भी पारितंत्र के सभी जैविक घटकों के मध्य एक संबंध होता है। एक पारितंत्र में जितने भी जैविक घटक होते हैं उन जैविक घटक के बीच में कौन सा संबंध होता है? तो वो है अन्योन्याश्रय, यानी एक दूसरे पर वो आश्रित रहते हैं, ठीक है। यानी एक पारितंत्र में जितने भी जैविक घटक होते हैं वो अपनी उत्तरजीविता के लिए एक दूसरे पर क्या होते हैं, एक दूसरे पर क्या होते हैं, निर्भर रहते हैं या आश्रित होते हैं, ठीक।
आगे, पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में जीवाणु और कवकों को क्या कहते हैं? तो आप सब जानते होंगे जीवाणु और जो कवक है ये जीवों का अपघटन करने का काम करते हैं, अतः इन्हें अपघटनकर्ता के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है, पर्यावरण के जैव और अजैव घटकों के बीच ऊर्जा और पदार्थों के आदान प्रदान से किसका निर्माण होता है? तो पर्यावरण के जैविक और अजैविक घटकों के बीच ऊर्जा और विभिन्न पदार्थों के आदान प्रदान के परिणाम स्वरूप पारितंत्र का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? एक पारितंत्र का निर्माण होता है। आगे, किसी जीव के आसपास फैले जैव और अजैव कारक जो उसे प्रभावित करते हैं क्या कहलाते हैं? किसी जीव के आसपास के जैविक और अजैविक कारक जो उसे प्रभावित करते हैं उसे पर्यावरण या वातावरण के नाम से जाना जाता है। अगला, जो पदार्थ जैविक प्रक्रम के द्वारा अपघटित हो जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें जैव निम्नीकरणीय पदार्थ के रूप में जाना जाता है। अगला, कौन सा पदार्थ का अपघटन पर्यावरण में नहीं हो सकता? यानी इनमें से ऐसा कौन सा पदार्थ है जिसका अपघटन पर्यावरण में सूक्ष्म जीवों के द्वारा नहीं किया जा सकता? तो वो है आपका प्लास्टिक। तभी तो ये पर्यावरण के लिए क्या है, सबसे अधिक हानिकारक है। अगला, निम्न में से कौन सा एक जैविक प्रक्रम के द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ है? यानी इनमें से ऐसा कौन सा पदार्थ है जिसका जैविक प्रक्रम यानी सूक्ष्म जीव जंतुओं के द्वारा अपघटन किया जा सकता है? तो वो है सूखे घास पत्ते। क्या है? सूखे घास पत्ते। क्योंकि जो प्लास्टिक का बैग है इसका अपघटन जैविक जीवों के द्वारा नहीं किया जा सकता, रबर का नहीं किया जा सकता और प्लास्टिक की बोतलों का भी अपघटन नहीं किया जा सकता। तो केवल जो सूखे घास पत्ते हैं उनका अपघटन छोटे मोटे जो जीवाणु हैं, सूक्ष्म जीव है, वो जो जैविक जीव कहलाते हैं उनके द्वारा आसानी से किया जा सकता है। अगला, प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। पृथ्वी पर जो ऊर्जा है उस ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो वो है सूर्य है। अगला है, हरे पौधे कहलाते हैं। तो हरे पौधे क्या कहलाते हैं? देखें तो जो हरे पौधे हैं उन्हें क्या कहते हैं? हरे पौधों को उत्पादक के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? उत्पादक के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या तेईस, निम्नांकित में से कौन जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ है? जो जैविक है यानी सजीव है लेकिन कैसा है? अनिम्नीकरणीय है, उसका निम्नीकरण यानी अपघटन नहीं हो सकता। तो वो कौन सा ऑप्शन है? वो है आपका डीडीटी। कौन सा है? डीडीटी। ये जैविक होते हुए भी इसका अपघटन नहीं किया जा सकता। ठीक है, आगे, ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु है? तो ओजोन का सूत्र क्या होता है? ओ थ्री, यानी कितने परमाणु है? ऑक्सीजन के तीन परमाणु है ओजोन के अंदर। आगे, ऊर्जा का पिरामिड सदैव या हमेशा होता है। तो जो ऊर्जा का पिरामिड है वो सदैव कैसा होता है? वो सदैव सीधा होता है, स्लोपिंग होता है, यानी ऐसा होता है।
ठीक है, हायरार्किकल होता है ऐसे, नीचे चौड़ा होगा और ऊपर धीरे धीरे संकरा होता जाएगा, यानी एक त्रिभुजाकार होता है लगभग, या पिरामिडानुसाकार। कैसा कहते हैं? पिरामिड के आकार का होता है। कैसा होता है? पिरामिड के आकार का होता है। अगला, जैव आवर्धन का मुख्य कारण क्या है? जैव आवर्धन का मतलब क्या है कि जो हमारी जैव विविधता है उसका धीरे धीरे नष्ट होना, तो उसका कारण क्या है? कीटनाशक का उपयोग, सही बात है, इसके कारण भी हमारी जो जैव विविधता है वो क्या हो रही है? धीरे धीरे नष्ट हो रही है। उर्वरक का उपयोग, ये भी सही बात है। पीड़कनाशक का उपयोग, ये भी सही बात है। इनमें से सभी तो जैव आवर्धन के ये सब क्या है? प्रमुख कारण है, जिसकी वजह से आज हमारे जीव जंतुओं की जो संख्या है वो धीरे धीरे दिन ब दिन क्या हो रही है? कम हो रही है, या हमारी जो जैव विविधता है वो धीरे धीरे नष्ट हो रही है। आगे बढ़ते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का मुख्य स्रोत क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी, ठीक है, इसका पूरा नाम क्या है? सी एफ सी। इसका जो सबसे प्रमुख स्रोत है वो है एरोसोल, झागदार शेविंग क्रीम, कीटनाशी, इनमें से सभी। और ये किसके लिए जिम्मेदार है? ये ओजोन परत के विनाश के लिए, या ओजोन परत को जो क्षति पहुंचा रही है वो सबसे खतरनाक गैस यही है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ये सभी एरोसोल हो गया, झागदार शेविंग क्रीम होगी या कीटनाशी हो गई, इन सभी से किसका निर्माण होता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस का निर्माण होता है, जो कि ओजोन परत को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा रही है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब होगा। आगे, विभिन्न मानव गतिविधियों के द्वारा पर्यावरण का देहांत हो रहा है, सही बात है। पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित हो रहा है, सही बात है। स्वयं पोषी समाप्त हो रहे हैं और अपशिष्ट पदार्थों की मात्रा बढ़ रही है। तो ये जो सभी कथन है ए, सी और डी, ये तीनों ही कथन इससे संबंधित है। पारिस्थितिकी तंत्र क्या हो रहा है? असंतुलित हो रहा है, क्योंकि जो सारी घटनाएं हैं वो किसके अंदर आ जाती है? पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आ जाती है। तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि पर्यावरण कह लो, स्वयं पोषी कह लो या अपशिष्ट पदार्थ कह लो, ये सब किसके अंदर आते हैं? पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत ही आते हैं, क्योंकि पारिस्थितिकी तंत्र दो घटकों से मिलकर बना है, जैव और अजैव। तो जितने भी सजीव है और जितने भी निर्जीव है वो सब मिलकर ही किसका निर्माण करते हैं? एक पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। आगे, ओजोन स्तर के क्षय के कारण निम्न में से क्या प्रभाव पड़ रहा है? तो जो ओजोन परत नष्ट हो रही है इसके कारण से त्वचा का कैंसर हो रहा है, मोतियाबिंद हो रहा है, उत्परिवर्तन हो रहा है। तो ये तीनों ही प्रभाव प्रकार के जो हानिकारक प्रभाव है वो हमें देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सही आहार श्रृंखला है, यानी इनमें से कौन सी आहार श्रृंखला है जो सबसे सही है? चिड़िया, सांप और घास, बिल्कुल गलत। मछली, घास और हिरण, गलत। बकरी, घास और हिरण, गलत। घास, हिरण और शेर। तो ये ऑप्शन आपका ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा।
आगे, आहार श्रृंखला में किस, कितनी प्रतिशत ऊर्जा एक स्तर से दूसरे पोषी स्तर में स्थानांतरित होती है? तो आप सब जानते होंगे 10 प्रतिशत जो ऊर्जा है वो एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में क्या होती है, स्थानांतरित होती रहती है। यानी हमने जो ऊर्जा स्थानांतरण का नियम पढ़ा था उसके अंदर हमने इसकी चर्चा बहुत अच्छे से कर ली थी। तो अगर आपने चैप्टर की व्याख्या वाली क्लास नहीं देखी है तो चैप्टर की व्याख्या वाली क्लास जरूर देख लें, ताकि ये जो सारे प्रश्न हैं इनके उत्तर आपको आसानी से याद हो जाए। इसके अलावा हमने पाठ के भीतर दिए गए प्रश्न और अभ्यास प्रश्नों को भी बहुत अच्छे से सॉल्व करा रखा है, तो वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। ठीक है, ये 10% नियम क्या कहता है कि जो उत्पादक है, समझ लीजिए वो 100% ऊर्जा ग्रहण कर रहा है, तो इसकी 10% ऊर्जा, यानी कि इसकी जो 10% ऊर्जा है वो ही केवल क्या होगी, आगे वाले भाग में स्थानांतरित होगी, यानी इसकी 10%। ठीक है, इसकी 10% का मतलब 1% और इसकी 10% का मतलब 0.01%। ठीक है, जैसे ये उत्पादक है, ये प्रथम उपभोक्ता है, ये द्वितीय उपभोक्ता है और ये कौन से हैं, ये तृतीय उपभोक्ता है। आया समझ में? तो इस प्रकार जो ऊर्जा है, ऊर्जा का स्थानांतरण एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में चलता रहता है। आगे बढ़ते हैं, एक पोषी स्तर से दूसरे में स्थानांतरण में क्या होती है, ऊर्जा की मात्रा बढ़ती है, घटती है या कम होती है। तो अभी हमने देखा कि केवल 10% ऊर्जा की मात्रा ही एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में क्या होती है, स्थानांतरित होती है। यानी पहले में अगर 100 थी तो दूसरे में केवल कितनी जाएगी, दूसरे में केवल 10% ऊर्जा ही जाएगी। यानी ऊर्जा में क्या होती है, ऊर्जा में कमी होती है। आगे, अधिकतम ऊर्जा किस स्तर पर संचित होती है? तो जो अधिकतम ऊर्जा है 100% वो सबसे निचले स्तर पर यानी उत्पादक स्तर पर क्या होती है, संग्रहित या संचित होती है। अगला प्रश्न, उच्च पोषी जीवों को आवश्यकता अनुसार भोजन या ऊर्जा प्रदान करने हेतु निचले पोषी स्तर के जीवों की संख्या क्या होती है, अधिक होती है। यह एक आकृति बनाती है। तो यह आकृति कैसी बनाती है, तो यह एक संख्या का पिरामिड बनाती है। मतलब क्या हुआ कि ये आपका एक पिरामिड हो गया, इसमें जो सबसे निचले स्तर पर जीव होंगे उत्पादक वो सबसे अधिक होंगे मैक्सिमम, और सबसे ऊंचले स्तर पर जो सबसे अंतिम उपभोक्ता होंगे, ठीक है, उनकी संख्या क्या होगी, सबसे मिनिमम होगी, कम होगी। आया समझ में? आगे बढ़ते हैं, ऊर्जा का प्रवाह होता है, तो जो ऊर्जा का प्रवाह है वो एक ही दिशा में होता है, यानी एक पथीय होता है, सदैव पिरामिड में नीचे से ऊपर की ओर एक ही दिशा में ऊर्जा का प्रवाह होता है।
अगला, जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ, यानी ऐसे पदार्थ जिनका निम्नीकरण यानी अपघटन नहीं हो पाता, उनकी मात्रा एक पोषी स्तर से अगले पोषी स्तर में क्या होती है, तो उनकी मात्रा बढ़ती जाती है। यानी जो जैविक अनिम्नीकरणीय पदार्थ होते हैं, यानी जो जैविक होते हैं, सजीव होते हैं, लेकिन कैसे होते हैं, अनिम्नीकरणीय, यानी जिनका अपघटन सूक्ष्म जीवों के द्वारा नहीं किया जा सकता, तो उनकी मात्रा जब हम एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में यानी ऊपर की ओर बढ़ते हैं तो उनकी मात्रा क्या होती है, बढ़ती जाती है। ठीक है, अगला आपका है प्रश्न, जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थों की मात्रा एक पोषी स्तर से अगले पोषी स्तर में बढ़ने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है? तो ये जो बढ़ने की प्रक्रिया है यानी जो जैविक अनिम्नीकरणीय पदार्थ है उनकी एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में जाने पर जो उनकी मात्रा में जो बढ़ने का जो गुण है, है ना, जो पदार्थों की बढ़ने की जो मात्रा का ये क्रम है या जो ये आपको ये घटना देखने को मिल रही है, इसको कहते हैं जैव आवर्धन। क्या कहते हैं? जैव आवर्धन कहते हैं। अगला, मनुष्य के शरीर में कीटनाशक कैसे पहुंचते हैं? सिर्फ जल से, सीधे वातावरण से, अनेक पोषी स्तरों से, या इनमें से कोई नहीं? तो अनेक पोषी स्तरों से, ठीक है, जिसमें जल भी हो सकता है, वातावरण भी हो सकता है, या अन्य कारक भी हो सकते हैं जिनके माध्यम से जो कीटनाशक है वो मानव शरीर के अंदर क्या करते हैं, प्रवेश करते हैं। आगे, वायुमंडलीय ओजोन हमारे पृथ्वी की किससे रक्षा करता है? तो जो वायुमंडलीय ओजोन गैस है वो हमारे पृथ्वी की सूर्य की जो हानिकारक पराबैंगनी किरणें होती है, सूर्य से आने वाली जो हानिकारक पराबैंगनी विकिरणें होती है, उनसे क्या करती है, हमारे वायुमंडल की या पृथ्वी की क्या करती है, सुरक्षा करती है। आगे, प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं। तो जितने भी प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं वो सब शाकाहारी जीव होते हैं। कौन से जीव होते हैं? शाकाहारी जीव होते हैं। अगला, मनुष्य और तिलचट्टा निम्नलिखित में से किस श्रेणी के जंतु कहलाते हैं? मनुष्य और तिलचट्टा, तो ये कौन से जीव हैं? ये सर्वाहारी है, यानी शाकाहारी भी हो सकते हैं और मांसाहारी भी हो सकते हैं, अतः ये सर्वाहारी जीव के अंतर्गत गिने जाते हैं। आप सब जानते होंगे शाकाहारी जीव वे होते हैं जो मांस का सेवन नहीं करते, केवल पेड़ पौधों पर ही अपने भोजन के लिए निर्भर करते हैं। मांसाहारी जो मांस का सेवन करते हैं। मर्तजीवी ऐसे जीव जो अपने भोजन के लिए मरे हुए जीवों पर निर्भर करते हैं, वो मर्तजीवी। और सर्वाहारी जो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों ही प्रकृति के होते हैं, वो सर्वाहारी जीव कहलाते हैं। आगे, किसी पारितंत्र के जैव घटक होते हैं तो सब होते हैं, पौधे, जानवर, मनुष्य और सूक्ष्म जीव, ये सभी ही जैव घटक या जैविक घटक के ही उदाहरण हैं।
आगे, हमेशा किसी आहार श्रृंखला का प्रारंभ निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? तो किसी भी आहार श्रृंखला की जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है वो कौन होता है? वो होता है उत्पादक। कौन होता है? उत्पादक। अगला, इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो जो इंसुलिन है उसकी कमी से मधुमेह नामक रोग होता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन उत्पादक है? इनमें से उत्पादक कौन है वो आपको बताना है। तो सिंपल सी बात है, जो घास है जो कि शाकाहारी है और सबसे निचले स्तर पर होता है, अतः क्या होता है? अतः ये उत्पादक होता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन एक आहार श्रृंखला बनाते हैं? यानी इनमें से ऐसे कौन से जीव है जो मिलकर एक आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं? तो वो कौन कौन है? वो है घास। घास को बकरी खाएगी और बकरी को कौन खाएगा? मनुष्य। यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब होगा। अगला, ओजोन के एक अणु में परमाणु की संख्या कितनी होती है? तो तीन होती है, क्योंकि ओजोन का सूत्र कितना होता है? ओ थ्री होता है। आगे, जलीय पारितंत्र में उत्पादन के रूप में मुख्यतः होते हैं। जो जलीय पारितंत्र होता है उसमें उत्पादन के रूप में मुख्य कौन से जीव होते हैं? तो जो जलीय पारितंत्र है उसमें उत्पादन के रूप में मुख्य रूप से जो जीव होते हैं वो शैवाल होते हैं। कौन होते हैं? शैवाल। अगला, निम्न में से मृतजीवी या अपमार्जक का उदाहरण कौन है? मृतजीवी या अपमार्जक। मृतजीवी किसे कहते हैं? ऐसे जीव जो अपने भोजन के लिए मरे हुए जीवों पर क्या करते हैं? निर्भर करते हैं। लोमड़ी, गिद्ध, चील, तो ये तीनों ही जो जीव हैं वो मृतजीवी के उदाहरण हैं। अगला, किसी भी आहार श्रृंखला में प्रथम पोषी स्तर प्राय किन से निर्मित होता है? तो जो प्रथम पोषी स्तर है वो हमेशा किसके द्वारा? उत्पादक के द्वारा ही क्या होता है? निर्मित होता है। और वो सामान्यतः कैसे होते हैं? तो वो सामान्यतः शाकाहारी ही होते हैं। ठीक है, आगे, निम्न में से कौन सबसे ज्यादा प्रकाश संश्लेषी उत्पाद बनाता है? इनमें से कौन है जो सबसे ज्यादा प्रकाश संश्लेषी उत्पाद बनाते हैं? तो वो कौन है? वो हो जाएंगे आपके जलीय पौधे। ठीक है, जो सबसे अधिक जो उत्पाद है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ही बनाते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या बावन, प्रकाश संश्लेषण के समय CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कौन सी अभिक्रिया होती है? तो ऐसी स्थिति में जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसके साथ अवकरण अभिक्रिया होती है। कौन सी अभिक्रिया? अवकरण। इसमें क्या होता है? इसमें ऑक्सीजन में कमी होती है और हाइड्रोजन जैसे जो गैसें हैं उनमें क्या होती है? वृद्धि होती है। तो हमारी जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है उस अभी केस में क्या होती है? ऑक्सीजन की मात्रा में कमी होती है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड का ग्रहण किया जाता है और ऑक्सीजन को बाहर निकाला जाता है। तो वहां पर प्रकाश संश्लेषण के समय और कौन सी अभिक्रिया होती है? अवकरण अभिक्रिया होती है। अगला, सूर्य की विकिरण ऊर्जा को ग्रहण कौन करता है? तो जो सूर्य की विकिरण ऊर्जा है उसको सबसे अधिक ग्रहण किसके द्वारा किया जाता है? तो उसको सबसे अधिक जो ग्रहण है वो किया जाता है अपघटक, उत्पादक या आपके उपभोक्ता के द्वारा। तो वो सबसे ज्यादा ग्रहण किया जाता है आपके उत्पादक के द्वारा। किसके द्वारा? उत्पादक के द्वारा सबसे अधिक सूर्य की ऊर्जा का ग्रहण किया जाता है। अगला, जल जीवशाला किसके अंतर्गत आती है? जल जीवशाला, तो जो जल जीवशाला है वो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आती है, क्योंकि उसका निर्माण मानव के द्वारा किया जाता है। अगला, अजैव अवयव के अंतर्गत कौन आता है? किसके अंदर? अजैव। अजैव का मतलब जिसमें जीवन नहीं है, निर्जीव है, तो उसके अवयव के रूप में कौन आता है? भौतिक पर्यावरण, पोषण, जलवायु या इनमें से सभी। तो ये सभी क्या है? अजैविक अवयव के रूप अंतर्गत ही आते हैं। अगला, जैविक अवयव के अंतर्गत कौन आता है जिसमें जीवन पाया जाता है? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक या इनमें से सभी। तो ये सभी क्या है? जैविक घटक या जैविक अवयव है। अगला, उत्पादक भोजन बनाने के लिए क्या करते हैं? तो जितने भी उत्पादक है वो भोजन बनाने के लिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। अगला, ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है? हमेशा एक दिशीय होता है, जबकि जैव और अजैव वातावरण के बीच में कैसा पथ होता है? तो चक्रीय पथ होता है। यानी ऊर्जा का प्रवाह तो एक दिशा में होता है, लेकिन जैविक और अजैविक वातावरण या अजैविक वातावरण के बीच में जो पदार्थों का आवागमन होता है वो कैसा होता है? वो होता है चक्रीय। ठीक है, आगे, ओजोन गैस का आणविक सूत्र क्या है? आप सब जानते होंगे O3 होता है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे उत्तरदायी गैस कौन सी है? तो वैसे तो आ, सबसे अधिक कौन सी गैस है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मैथेन, वो गैस है, लेकिन वो यहाँ पर ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पर आपके सामने दिया हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सी गैस दिया हुआ है? Carbon dioxide. अगला, जैव निम्नीकरणीय अपशिष्ट पदार्थों का समूह इनमें से कौन है? यानी जो जैव है यानी सजीव है, और कैसे हैं? निम्नीकरणीय, यानी जिनका छोटे मोटे सूक्ष्म जीवों के द्वारा अपघटन आसानी से किया जा सकता है, तो उनका समूह कौन सा है? गोबर, पेपर और फलों के छिलके। तो ये ऑप्शन ही सही है। ये वो पदार्थ है जो विभिन्न प्रकार के जीवों के अपशिष्ट है और इनका विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवों के द्वारा अपघटन भी किया जा सकता है। अगला, इनमें से कौन अपमार्जक का उदाहरण है? अपमार्जक का मतलब वही पदार्थ जो किसका कार्य करते हैं? अपघटन का कार्य करते हैं। बकरी, घोड़ा, खरगोश, बाघ, शेर, चित्ता, बाज, कोआ, लोमड़ी, सील और सूक्ष्म जीव। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी।
आगे, आहार जाल में जीव अवस्थित होते हैं, एक पोषी स्तर पर, दो पोषी स्तर पर, एक से अधिक, तो जो जीव हैं वो एक से अधिक पोषी स्तर पर स्थित होते हैं। संख्या का पिरामिड कैसा होता है? हमेशा ऊर्ध्वाधर, हमेशा व्युत्क्रमित, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं, तो ए और बी दोनों हो सकता है। ठीक है, हमेशा ऊर्ध्वाधर का मतलब सीधा, और हमेशा कैसा होता है? व्युत्क्रमित यानी उल्टा, यानी जैसे जैसे हम नीचे से ऊपर की ओर बढ़ेंगे तो संख्याओं की मात्रा है वो क्या होती जाएगी? कम होती जाएगी। यानी सबसे निचले स्तर पर जो जीव है वो सबसे अधिक होंगे और सबसे ऊपरी जो स्तर है वहां पर जीवों की संख्या है वो सबसे कैसी होगी? सबसे कम होगी। और पिरामिड कैसा, जो पिरामिड होगा वो कैसा होगा? ऊर्ध्वाधर, यानी इस स्थिति में होगा। ठीक है, ये ऊर्जा का पिरामिड है और इसी तरह जो संख्या का पिरामिड है वो भी ऐसा का ऐसा होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नांकित में से किसे आप उपभोक्ता की श्रेणी में रखेंगे? इनमें से उपभोक्ता कौन है? देखो, हरे पौधे ये तो उत्पादक है, नील हरित शैवाल ये भी उत्पादक है, जंगली जानवर तो ये क्या है? ये उपभोक्ता है। अगला, एरोसोल का ओजोन अवक्षय में कितना प्रतिशत योगदान होता है? जो एरोसोल है वो क्या है? वो विभिन्न गैसों का मिश्रण है। क्या है? विभिन्न गैसों का मिश्रण है, जिसे साधारण भाषा में हम धुंध या कोहरा कहते हैं। तो वो ओजोन परत के नुकसान के लिए बहुत ही ज्यादा जिम्मेदार है। तो कितने प्रतिशत जिम्मेदार है वो आपको बताना है। तो वो लगभग 45% क्या है? जिम्मेदार है। अगला, कचरा प्रबंधन से क्या लाभ है? तो कचरा प्रबंधन से फायदा क्या है? तो एक तो कचरे से होने वाली जितनी भी बीमारियां हैं उनसे सुरक्षा मिलेगी, प्रदूषण पर क्या लगेगा? रोकथाम लगेगी, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब है। अगला, शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता है, यानी इनमें से कौन सा ऐसा है श्रेणी जो कि शुद्ध रूप से प्राथमिक उत्पादक है? ठीक है, तो देखें कौन सा ऑप्शन होगा। कुल प्राथमिक उत्पादकता, तो वो कौन है? श्वसन। कौन है? कुल प्राथमिक उत्पादकता माइनस श्वसन, तो ये क्या होगा? ये होगा आपका शुद्ध रूप से प्राथमिक उत्पादन होगा कि जो आपका कुल प्राथमिक उत्पादन है उसमें से अगर हम श्वसन को घटा दे तो वो पीछे वाला जो बचने वाला भाग है वो कहलाएगा शुद्ध प्राथमिक उत्पादन। अगला, पारितंत्र का अजैव घटक यानी निर्जीव घटक कौन सा है? वायु, वर्षा, मृदा, तो ये तीनों ही क्या है? अजैविक घटक के उदाहरण हैं। अगला, इनमें से कौन प्राकृतिक पारितंत्र है? वन, नदी, मरुस्थल, तो ये सभी क्या है? प्राकृतिक पारितंत्र के ही उदाहरण है। इनमें से उत्पादक की श्रेणी में कौन शामिल है? जो उत्पादक है तो नीलहरित शैवाल आपका सही जवाब होगा। अगला, हरे पौधे उत्पादक कहलाते हैं क्यों?
इन्हें उत्पादक क्यों कहा जाता है? ये प्रकाश संश्लेषण से भोजन का उत्पादन करते हैं, सही बात है। प्राथमिक उत्पाद उपभोक्ता प्रत्यक्ष रूप से उन पर निर्भर है, सही बात है। द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता इन पर परोक्ष रूप से यानी अप्रत्यक्ष रूप से निर्भर है, ये बात भी सही है, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब है। अगला, जो मृत जीवी है अपने भोजन के लिए मरे हुए जीवों पर निर्भर करते हैं, वो किनका भक्षण करते हैं? तो नाम से पता चल रहा है ये किनका भक्षण करते हैं, तो ये मृत जीव जंतुओं का भक्षण करते हैं। अगला, अपमार्जन के फलस्वरूप क्या होता है? जो अपमार्जक है या जो अपमार्जन अभिक्रिया है उसके परिणाम स्वरूप जो जटिल कार्बनिक पदार्थ है उनका सरल कार्बनिक पदार्थों में परिवर्तन होता है, सही बात है। उत्पन्न कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थ का मृदा में क्या होता है? मृदा के अंदर मिलने की प्रक्रिया होती है। मृदा में उपस्थित अकार्बनिक पदार्थों का पौधों के द्वारा पुनः उपयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों ही जवाब सही है। अगला, सूर्य की पराबैंगनी किरणें मनुष्य में कौन सी बीमारी उत्पन्न कर सकती है? तो जो सूर्य की पराबैंगनी किरणें हैं वो मनुष्य के अंदर मुख्य रूप से त्वचा का कैंसर फैलाने में क्या होती है, सबसे ज्यादा हानिकारक प्रभाव छोड़ती है, यानी सबसे ज्यादा जिम्मेदार होती है त्वचा का कैंसर फैलाने में। अगला, वायुमंडल में ऑक्सीजन के अणुओं से ओजोन कैसे बनती है? तो ऑक्सीजन का क्या होता है, सबसे पहले अपघटन होता है और यहाँ से ऑक्सीजन दो अणुओं में टूटती है और यहाँ से ऑक्सीजन का एक अणु पुनः ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है और क्या बनाता है, आपकी ओजोन गैस बनाता है। तो इसका सही जवाब होगा वो होगा पराबैंगनी विकिरण के प्रभाव से। सबसे पहले क्या होता है, ऑक्सीजन का विखंडन होता है और फिर ऑक्सीजन का एक अणु ऑक्सीजन के अन्य परमाणु के साथ अभिक्रिया करके, ठीक है, ऑक्सीजन का एक परमाणु यहाँ से ऑक्सीजन अणु के साथ पुनः अभिक्रिया करके इसका निर्माण करता है, ओजोन गैस का निर्माण करता है। ये जो सारी बातें हैं वो मैंने चैप्टर की व्याख्या में बहुत अच्छे से समझा रखी है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैप्टर की व्याख्या वाली क्लासेस जरूर देखें। अगला, सन 1980 से वायुमंडल में ओजोन की मात्रा में भारी गिरावट क्यों आने लगी है, इसके पीछे का कारण क्या है? तो इसके पीछे का कारण है क्लोरोफ्लोरोकार्बन के इस्तेमाल से। इसके इस्तेमाल से ओजोन परत को सबसे अधिक नुकसान हो रहा है। अगला, क्लोरोफ्लोरोकार्बन पृथ्वी पर जीवन के लिए क्यों हानिकारक है? क्यों हानिकारक है? क्योंकि इसकी वजह से क्या हो रहा है, ओजोन परत नष्ट हो रही है। उन्नीस सौ सत्तासी के संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम में सहमति बनी थी। उसमें क्या सहमति बनी थी कि जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है उसके उत्पादन को उन्नीस सौ छियासी के स्तर तक ही क्या रखा जाए, सीमित रखा जाए, उससे अधिक इसके उत्पादन पर क्या लगाई जाए, रोक लगाई जाए और कम से कम इसका उत्पादन किया जाए।
अगला, इनमें से कौन जैव निम्नीकरणीय अपशिष्ट पदार्थ है? कौन सा जैविक है और निम्नीकरणीय है, यानी उसका अपघटन आसानी से किया जा सकता है। मलमूत्र, मृत शरीर, कागज, तीनों ही ऑप्शन सही जवाब है। निम्न में से अजैव अनिम्नीकरणीय कौन सा है? यानी जो प्राप्त होता है सजीवों से, लेकिन कैसा है? अनिम्नीकरणीय है, जिसका अपघटन किया नहीं जा सकता, तो वो कौन सा है? वो है कीटनाशक, सीसा, एल्यूमिनियम, तो ये सभी। आगे, वन पारिस्थितिकी तंत्र में शेर होता है, तो वन पारिस्थितिकी तंत्र में जो शेर है वो क्या होता है? वो द्वितीय उपभोक्ता होता है, और तृतीय उपभोक्ता कौन होता है? वो होता है गिद्ध होता है। अगला, तारा तालाब परितंत्र में जो बगला होता है वो जीव होता है, तो वो किसको खाता है? वो छोटी छोटी मछलियों और कीड़ों मकोड़ों को खाने का काम करता है, तो वो होता है तृतीय उपभोक्ता। ठीक है, जो मेंढक, सांप ऐसे छोटे छोटे जीव है उनको खाने का काम करता है। अगला, आहार श्रृंखलाओं के जाल को क्या कहते हैं? तो आहार श्रृंखलाओं का जो जाल है उसको कहते हैं आहार जाल। क्या कहते हैं? आहार जाल। अगला, कागज के डिस्पोजल डिस्पोजेबल कप से पर्यावरण स्वच्छ क्यों रह सकता है? क्योंकि जो कागज है वो कागज कैसा पदार्थ है? कागज आपका जैव निम्नीकरणीय पदार्थ है। ठीक है, और इसका आसानी से अपघटन किया जा सकता है, इस वजह से ये पर्यावरण को बहुत कम नुकसान पहुंचाते हैं। अगला, कचरा प्रबंधन क्या है? तो कचरा प्रबंधन का मतलब है कि कचरे का वैज्ञानिक तरीके से उचित रूप से क्या करना, उसका निपटारा करना, उसका निपटान करना। अगला, कचरे का प्रबंधन इसके द्वारा हो सकता है। कुछ कचरे का पुनः चक्रण चक्रण, शहर से बाहर जला देना, गड्ढों को भरने में उपयोग करना। तो इन सभी तरीकों की मदद से कचरे का प्रबंधन कुछ हद तक किया जा सकता है। अगला, किस क्रिया द्वारा हानिकारक रसायन खाद्य पदार्थों में एकत्रित हो जाते हैं जो धोने से भी नहीं हटते? यानी किस क्रिया के द्वारा जो हानिकारक रसायन है वो हमारे खाद्य पदार्थों में क्या हो जाते हैं, एकत्रित हो जाते हैं और वो धोने से भी नहीं हटते, तो वो कौन सी क्रिया है? वो है जैविक आवर्धन, जिसमें हम पिरामिड के अंदर एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर पर जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे हानिकारक रसायनों की मात्रा क्या होती है, बढ़ती जाती है। अगला, जो रेडियोधर्मी या रेडियो एक्टिव पदार्थ है वो किस प्रकार के अपशिष्ट हैं? तो जो रेडियोधर्मी या रेडियो एक्टिव पदार्थ है वो कैसे पदार्थ हैं? तो वो जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ है। कैसे हैं? जैविक पदार्थ है लेकिन अनिम्नीकरणीय है, उनका अपघटन नहीं किया जा सकता। अगला है, अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन स्तर में आई कमी को क्या कहते हैं? तो उसे ओजोन छिद्र के रूप में जाना जाता है।
अगला, वायुमंडल में ओजोन परत के क्षय का मुख्य कारक इनमें से किसका बढ़ना है? ठीक है, तो ओजोन परत के लिए जो सबसे जिम्मेदार है वो कौन है? तो वो है आपकी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला, एक आहार श्रृंखला में शाकाहारी से निर्माण होता है, तो शाकाहारी से किसका निर्माण होता है? तो द्वितीय पोषी स्तर का निर्माण होता है, क्योंकि जो शाकाहारी है वो क्या होते हैं? वो होते हैं उत्पादक, ठीक है, जो कि प्रथम पोषी स्तर पर मौजूद होते हैं। अगला, तालाब की आहार श्रृंखला में मछली किस स्थान पर है? तो जो तालाब की आहार श्रृंखला है उसमें जो मछली है वो आपकी होती है द्वितीय उपभोक्ता, क्योंकि प्रथम स्तर पर कौन होंगे? प्रथम स्तर पर होंगे नील हरित शैवाल, ठीक है, और द्वितीय स्तर पर कौन होंगे? द्वितीय स्तर पर होगी मछली। अगला, पारितंत्र में आहार श्रृंखला का क्या महत्व है? तो पारितंत्र में जो आहार श्रृंखला है उससे क्या होता है? ऊर्जा का एक स्तर से दूसरे स्तर तक क्या होता है? प्रवाह होता है, और उसी के परिणाम स्वरूप जो जीव है वो अपने अस्तित्व को बनाए रखते हैं। अगला, सौर ऊर्जा का कितना प्रतिशत हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण में उपयोग में लेते हैं? तो लगभग एक परसेंट उपयोग में लेते हैं। अगला, हरे पौधों में सौर ऊर्जा का स्थानांतरण किस रूप में होता है? तो हरे पौधे हैं उनमें जो सौर ऊर्जा का स्थानांतरण है वो होता है आपका ऊष्मा और रासायनिक ऊर्जा के रूप में। अगला, सौर ऊर्जा किस रूप में हरे पौधों में संचित होती है? तो जो सौर ऊर्जा है वो हरे पौधों के अंदर किस रूप में? रासायनिक ऊर्जा के रूप में संचित रहती है। अगला, पौधे मेटाबॉलिज्म द्वारा किस ऊर्जा को वातावरण में मुक्त करते हैं? वो कौन सी प्रक्रिया है? तो वो प्रक्रिया है आपकी ऊष्मा ऊर्जा, ठीक है। जो पौधे हैं वो मेटाबॉलिज्म अभिक्रिया के द्वारा जो ऊर्जा है उसको ऊष्मा ऊर्जा के रूप में प्रकृति में क्या करते हैं? मुक्त करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय पंद्रह के जितने भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव्स बन रहे थे उन सभी की चर्चा हमने बहुत अच्छे से कर ली है। उम्मीद करता हूं सभी ऑब्जेक्टिव्स आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको क्लास और मेरी मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।